बॉलीवुड के मशहूर कलाकार रहे कादर खान को आज rewari में हरियाणवी फिल्म इंडस्ट्री से जुड़े लोगों ने श्रद्धांजलि दी। कादर खान ने हरियाणवी फिल्म कुणबा में लास्ट अभिनय किया था। इसके साथ ही कुणबा मूवी को दोबारा हरियाणा में लॉन्च करके कादर खान को श्रद्धांजलि दिए जाने की बात की जा रही है। बता दें कि 31 दिसंबर को 81 वर्ष की उम्र में कादर खान का लंबी बीमारी के कारण निधन हो गया था। कादर खान ने 300 से ज़्यादा मूवी में काम किया है। उनकी पहली फिल्म दाग 1973 में आई थी। जानकारी के मुताबिक उनकी लास्ट मूवी 2004 में आई थी, जिसके बाद भी स्वास्थ्य ठीक न होने और बेटे के मना करने के बावजूद उन्होंने वर्ष 2012 में हरियाणवी फिल्म कुणबा में बुजुर्ग गायक का अभिनय किया था। और इसी कुणबा फिल्म को दोबारा लॉन्च करके कादर खान को सोनाटेक कैसेट सहित हरियाणा फिल्म इंडस्ट्री से जुड़े लोग श्रद्धांजलि देंगे।
ये बिल्कुल कादर खान की लास्ट फिल्म थी और इसे श्रद्धांजलि देके इसके दोबारा फिल्म को लॉन्च करने की कोशिश की जा रही है और लॉन्च कर रहे हैं इसको दोबारा और पूरी दुनिया देखेगी। और इस फिल्म को अभी तो बम्बे से भी, दिल्ली से क्या हरियाणा सभी लोग इसको एक बड़ा अचीवमेंट था कि हरियाणा की उन्होंने लास्ट फिल्म की और इतने बड़े स्टार कलाकार ने।
जैसे फिल्म पॉलिसी की बात कर रहे थे हम, क्या लग रहा है कि किस तरह से जरूरत है अभी और करने की और क्या कुछ आया है अभी बातचीत हुई थी आप?
नहीं, हरियाणा सरकार ने अभी फिल्म पॉलिसी की उद्घाटन किया है और उसे लागू करने जा रहे हैं। उसमें बहुत अच्छा है, इससे बहुत फ़ायदा होगा हरियाणा फिल्म उद्योग को। और मैं चाहता हूँ जैसे फिल्म उद्योग को ना ऐसे एक स्टूडियो का भी और हरियाणा फिल्म सिटी ऐसी बनाया जाए जिससे आगे और इस कार्य को बढ़ाया जा सके। जैसे कि अभी कह रहे थे कि हम लोग को बाकी कार्य के लिए बम्बे जाना पड़ता है या कलकत्ता जाना पड़ता है या दूर पुणे जाना पड़ता है। अगर पूरी की पूरी यूनिट भी यहाँ पे हो और उसकी फिल्म सिटी की जगह हो जिससे प्रोडक्शन भी यहाँ पे हो और बने भी यहीं पे और देखे भी यहाँ पे, तो और ज़्यादा अच्छा होगा।
सरकार ने जो फिल्म पॉलिसी रिलीज़ किया है, इसलिए क्योंकि यहाँ के फिल्मों को बढ़ावा चाहिए और बहुत अच्छी बात है। बट मेरा मानना यह है, सरकार से अनुरोध ये है, ऐसा इंडस्ट्री, फिल्म इंडस्ट्री हरियाणा में डेवलप करने के लिए सरकार को आगे आना पड़ेगा, इंफ्रास्ट्रक्चर पूरा मुहैया कराना पड़ेगा, तभी यहाँ एम्प्लॉयमेंट क्रिएशन होगा, तभी यहाँ अच्छा फिल्में बनेगा, तभी ये फिल्मों को मार्केट किया जाएगा और एक बड़ी लेवल पे सारे हिंदुस्तान में हमारा संस्कृति, हमारा टूरिज्म साइट्स और हमारा जो भाषा है उसको बढ़ावा मिल सकता है।
कादर खान साहब की आखिरी मूवी थी और ये हरियाणवी मूवी थी। इस मूवी को हम जल्द ही लगाने की कोशिश कर रहे हैं, तो मेरी सभी से अपील है कि इसको ज़रूर देखें और एक उनको सच्ची श्रद्धांजलि होगी और हरियाणवी सिनेमा के लिए भी एक अच्छा संदेश आएगा।
बंद कर दी, लेकिन उसके बावजूद 2012 में हरियाणा की इस मूवी में उन्होंने काम किया।
हाँ, उन्होंने विजय भडोटिया जो इस फिल्म के राइटर हैं और जिन्होंने काम भी किया है, उनके उनसे जो संबंध थे उन्होंने कहानी सुनाई और उनको कहानी इतनी पसंद आई कि उनके बेटे के मना करने के बावजूद भी उन्होंने इसमें काम करने के लिए हाँ भरी और हरियाणा में काम करने के लिए आए। ये एक बहुत बड़ी बात थी, जबकि उनके लिए हम वहाँ भी सेट लगा सकते थे या कुछ कर सकते थे, पर उन्होंने कहा मैं वहीं जाके और वहीं की मिट्टी में काम करूँगा तो मुझे ज़्यादा अच्छा लगेगा।